जय हिंद। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है stock market में बड़ी गिरावट, कितना हुआ mutual fund में नुकसान। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं, कल के दिन यानी कि 13 नवंबर 2024 के दिन stock market में हमें अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। अभी गिरावट कितनी हुई है मैंने यहाँ पे डिटेल में लिख दिया है। इसके बारे में मैं आप सभी को डिटेल में नहीं बताऊंगा, क्योंकि मुझे उम्मीद है कि अब तक आपको पता चल गया होगा कि कल के दिन यानी कि 13 नवंबर 2024 के दिन हमें stock market में कितनी गिरावट देखने को मिली है। अब इस गिरावट के पीछे कारण क्या है, तो दो कारण तो पहले से चल रहे थे, एक तो ग्लोबल सिचुएशन और दूसरा एफ आई आई की लगातार बिकवाली। इसमें दो नए कारण भी जुड़ गए हैं। एक तो आरबीआई ने जो डेटा पेश किया है उससे हमें यह पता चल रहा है कि इन्फ्लेशन लगातार बढ़ रही है, इस कारण से भी stock market डरा हुआ है। और चौथा कारण, जो stock market में कंपनियां लिस्ट हैं उन्होंने जो तिमाही नतीजे पेश किए हैं, तो ज्यादातर कंपनियों के जो तिमाही नतीजे हैं वो कोई खास अच्छे नहीं है, इस कारण से भी stock market डरा हुआ है और हमें इस तरह की सिचुएशन stock market में देखने को मिल गई। अब क्योंकि stock market में अच्छी खासी गिरावट हो गई है तो ऑफकोर्स हमारे जो mutual fund है उन पर इंपैक्ट पड़ेगा, वहां पर नुकसान होगा। तो आज की इस वीडियो के अंदर में हम ये भी देख लेते हैं कि किस किस mutual fund की स्कीम में हमें कितना कितना नुकसान देखने को मिला है। इसके लिए मैं आप सभी को 30 mutual fund का डेटा दिखाऊंगा। 10 फ्लेक्सी कैप फंड होंगे, 10 मिड कैप फंड होंगे और 10 स्मॉल कैप फंड होंगे। और इन फंड का चुनाव मैंने एयूएम के बेस पर किया है, यानी कि अपनी कैटेगरी में जो सबसे हाईएस्ट एयूएम वाले फंड है, इस तरह के 10 फंड मैंने लिए हैं तीन कैटेगरी से। तो चलिए लैपटॉप की स्क्रीन पर चलकर देख लेते हैं कि यानी कि जब 13 नवंबर को हमें stock market में गिरावट देखने को मिली है तो इस गिरावट की वजह से हमें हमारे mutual fund पर कितना नुकसान देखने को मिल रहा है। तो अब आप देख सकते हैं हम आ गए हैं लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और ये वो 30 mutual fund की स्कीमें हैं जिनके बारे में इस वीडियो की शुरुआत में मैंने आप सभी से चर्चा की है। आप देख सकते हैं यहाँ पे 3 टाइप ऑफ रिटर्न हमें देखने को मिल रहे हैं। एक है 3 ईयर का रिटर्न, एक है 1 ईयर का रिटर्न और एक है 1 डे का रिटर्न। जब 13 नवंबर को stock market में गिरावट हुई थी तो उस गिरावट का इंपैक्ट कितना हमारे mutual fund पर पड़ा है वो 1 डे के रिटर्न से ही हमें पता चल पाएगा। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं। सबसे पहला फंड है HSBC small cap fund. देखिए मैं जो 30 mutual fund की स्कीमों का रिटर्न आपको दिखाने वाला हूं उसमें जो सबसे ज्यादा गिरावट हुई है वो HSBC small cap fund में ही हुई है, 3.1% की, यानी कि आप कह सकते हैं कि 3% से थोड़ा सा ज्यादा गिरावट हमें इस फंड के अंदर में देखने को मिली है। bandhan small cap fund में देख सकते हैं 2.8% की गिरावट, यानी कि ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि 3% के आसपास की ही गिरावट है। डीएसपी स्मॉल कैप फंड में देख सकते हैं अगेन उतना ही गिरावट है 2.8% का, जिसको बोला जा सकता है कि अप्रोक्सीमेट 3% के आसपास की ही गिरावट है। Mirae Asset mid cap fund में देख सकते हैं 2.7%, यानी कि अप्रोक्सीमेट कहा जा सकता है कि 2.5% के आसपास की गिरावट हमें देखने को मिल रही है।
Nippon India small cap fund में भी देख सकते हैं 2.7 परसेंट यानी कि अढ़ाई परसेंट से थोड़ा सा ज़्यादा गिरावट हमें देखने को मिल रहा है। H D F C small cap fund में देख सकते हैं 2.6 परसेंट यानी कि बोला जा सकता है कि अढ़ाई परसेंट से थोड़ा सा ज़्यादा गिरावट हमें देखने को मिल रहा है। फ्रैंकलिन इंडिया स्मॉलर कंपनीज में भी आप देख सकते हैं 2.5 परसेंट यानी कि एग्जैक्ट अढ़ाई परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है और ये फंड है स्मॉल कैप कैटेगरी का। Canara Robeco small cap fund में भी देख सकते हैं अगेन उतना ही गिरावट है 2.5 परसेंट का, जिसको बोला जा सकता है कि एग्जैक्ट अढ़ाई परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिल रही है। डीएसपी मिड कैप फंड में भी अगेन उतना ही गिरावट है 2.5 परसेंट का, जिसको बोला जा सकता है कि एग्जैक्ट अढ़ाई परसेंट की गिरावट है। Motilal Oswal mid cap fund में भी एग्जैक्ट अढ़ाई परसेंट की गिरावट है 2.5 परसेंट आप देख सकते हैं। सुंदरम मिड कैप फंड की बात की जाए तो 2.4 परसेंट यानी कि बोला जा सकता है कि अढ़ाई परसेंट से थोड़ा सा कम गिरावट है, अप्रोक्सीमेट बोला जाए तो अढ़ाई परसेंट ही इसको बोला जाएगा। फ्रैंकलिन इंडिया प्राइमा जो कि मिड कैप कैटेगरी का फंड है, यहाँ पे भी देख सकते हैं 2.4 परसेंट की गिरावट है, तो अप्रोक्सीमेट बोला जा सकता है कि अढ़ाई परसेंट के आसपास की ही गिरावट है। क्वांट स्मॉल के फंड में देख सकते हैं 2.3 परसेंट यानी कि सवा दो परसेंट से थोड़ा सा ज्यादा गिरावट हमें देखने को मिल रहा है। निप्पॉन इंडिया ग्रोथ फंड जो कि अगेन एक मिड कैप कैटेगरी का फंड है, इसमें 2.3 परसेंट यानी कि बोला जा सकता है कि सवा दो परसेंट से थोड़ा सा ज्यादा गिरावट हमें देखने को मिल रहा है। कोटक स्मॉल के फंड में देख सकते हैं 2.3 परसेंट यानी कि अगेन सवा दो परसेंट से थोड़ा सा ज्यादा गिरावट हमें देखने को मिल रहा है। SBI magnum mid cap fund में देख सकते हैं 2.2 परसेंट यानी कि सवा दो परसेंट से थोड़ा सा कम ही गिरावट हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एक्सिस मिड कैप फंड में भी देख सकते हैं अगेन उतना ही गिरावट है, एसबीआई मैग्नम इतना ही गिरावट है 2.2 परसेंट का, जिसको बोला जा सकता है कि सवा दो परसेंट से थोड़ा सा कम ही गिरावट हमें देखने को मिल रहा है। H D F C mid cap opportunities fund 2.1 percent यानी कि अप्रोक्सीमेट बोल सकते हैं कि दो परसेंट के आसपास की गिरावट है। एक्सिस स्मॉल के फंड में देख सकते हैं 2.1 परसेंट यानी कि अप्रोक्सीमेट बोला जा सकता है कि दो परसेंट के आसपास की ही गिरावट है। कोटक इमर्जिंग इक्विटीज फंड जो कि अगेन एक मिड कैप कैटेगरी का फंड है, जिसमें हमें 2.1 परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है, जिसको अगेन बोला जा सकता है कि दो परसेंट के आसपास की ही गिरावट है। Motilal Oswal flexi cap fund में भी देख सकते हैं अगेन उतना ही गिरावट है 2.1 परसेंट का, जिसको बोला जा सकता है कि दो परसेंट के आसपास की ही गिरावट है। एसबीआई स्मॉल कैप फंड में देख सकते हैं 2.0 परसेंट यानी कि एग्जैक्ट दो परसेंट की गिरावट हमें एसबीआई स्मॉल कैप फंड में देखने को मिल रही है। कोटक फ्लेक्सी कैप फंड की बात की जाए तो 1.8 परसेंट यानी कि दो परसेंट से थोड़ा सा कम, पौने दो परसेंट आप इसको बोल सकते हैं। Aditya Birla Sun Life flexi cap fund में भी आप देख सकते हैं कि 1.7 परसेंट की गिरावट है, जिसको बोला जा सकता है कि पौने दो परसेंट के आसपास की गिरावट हमें देखने को मिल रही है।
एक्सिस फ्लेक्सी कैप फंड में भी देख सकते हैं 1.7 परसेंट, जिसको अगेन बोला जा सकता है कि पौने दो परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिल रही है। ICICI potential flexi cap fund में देख सकते हैं आप कि 1.7 परसेंट, जिसको अगेन बोला जा सकता है कि पौने दो परसेंट के आसपास की गिरावट हमें देखने को मिल रही है। Canara Robeco flexi cap fund में देख सकते हैं अगेन 1.7 परसेंट, यानी कि कह सकते हैं कि पौने दो परसेंट की गिरावट यहाँ पे भी हमें देखने को मिल रही है। Franklin India flexi cap fund में देख सकते हैं 1.6 परसेंट की गिरावट है, जिसको बोला जा सकता है कि डेढ़ परसेंट से थोड़ा सा ज्यादा गिरावट हमें देखने को मिल रहा है। H D F C flexi cap fund में देख सकते हैं 1.4 परसेंट, जिसको बोला जा सकता है कि डेढ़ परसेंट से थोड़ा सा कम गिरावट हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है, लेकिन अप्रोक्सीमेट बात की जाए तो डेढ़ परसेंट आप मानकर चल सकते हैं। यूटीआई फ्लेक्सी कैप फंड में आप देख सकते हैं 1.4 परसेंट, अगेन बोला जा सकता है कि डेढ़ परसेंट से थोड़ा सा कम, लेकिन अप्रोक्सीमेट देखा जाए तो डेढ़ परसेंट के आसपास की गिरावट हमें यहाँ पे भी देखने को मिल रही है। SBI flexi cap fund में देख सकते हैं 0.9 परसेंट, जिसको बोला जा सकता है कि एक परसेंट से कम ही गिरावट है। अप्रोक्सीमेट देखा जाए तो एक परसेंट इसको मान करके चला जा सकता है। सबसे कम गिरावट दिखाने वाला जो फंड है वो है Parag Parikh flexi cap fund, जिसमें 0.8 परसेंट की गिरावट है, तो अप्रोक्सीमेट बोल सकते हैं कि पौना परसेंट के आसपास की गिरावट हमें देखने को मिल रही है। तो हमने एक और भी वीडियो बनाई थी बहुत पहले, उस वीडियो में भी हमने यही देखा था कि जब stock market में अच्छी खासी गिरावट हुई थी उस समय मैंने इसी तरह का वीडियो बनाया था और इन्हीं जो 30 mutual fund की स्कीम है इन्हीं का मैंने डेटा आप सभी को दिखाया था। और इस यही डेटा में अक्सर आपको जब भी stock market में गिरावट होती है तो यही डेटा मैं अक्सर आपको दिखाता हूं। तो उस वीडियो के अंदर में भी हमने यही देखा था कि Parag Parikh flexi cap fund है ना, इसमें उस वीडियो के अंदर में भी कम गिरावट हमें देखने को मिली थी। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि जो 30 mutual fund की स्कीम हम देख रहे हैं उसमें से सबसे कम गिरावट हमें Parag Parikh flexi cap fund ही दिखा रहा है। ऐसे तो अगर बात की जाए तो जो भी फ्लेक्सी कैप फंड है वो सभी मिड कैप स्मॉल कैप के अगेंस्ट में थोड़ा सा कम ही गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन Parag Parikh flexi cap fund में हम ये बोल सकते हैं कि डाउन साइड प्रोटेक्शन थोड़ा सा हमें अच्छा देखने को मिलता है। गिरावट के समय में थोड़ा सा कम गिरता है, लेकिन उसके अगेंस्ट में अगर देखा जाए तो जब stock market बढ़ता है तो उस तरह का बढ़ भी नहीं पाता है। तो अगर किसी को डाउन साइड प्रोटेक्शन अच्छा चाहिए, stock market की वॉलेटिलिटी से डर लगता है और उनको अगर एक फ्लेक्सी कैप फंड अपने पोर्टफोलियो में रखना है तो आप देख सकते हैं कि हमारे लिए एक बेस्ट चॉइस हो सकता है Parag Parikh flexi cap fund. और sbi flexi cap fund भी आप देख सकते हैं यहाँ पे भी ज़्यादा गिरावट हमें देखने को नहीं मिली है।
तो ये वो 30 mutual fund की स्कीमों का डेटा है दोस्तों, जिसको मैंने इस वीडियो के अंदर में आप सभी को दिखाया है। और ये जो mutual fund है ये सभी हाई एयूएम वाले mutual fund है, तो मुझे ऐसा लगता है कि ज़्यादातर लोगों के पास इसी तरह के या फिर यही mutual fund होंगे। तो आशा करता हूँ आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अगर आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड और फैमिली के बीच जरूर से शेयर कीजिएगा ताकि वो भी अवेयर हो जाए। इस वीडियो के आखिर में बस मैं आपसे इतना ही कहना चाहता हूं कि अपना और अपने फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगा इसी तरह के किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।